उत्तर प्रदेश में दस जो सीटों पर विधान सभा उप चुनाओं हैं उनकी वज़े से सियासत तेज है राज़ितिक दलों ने अपनी दावेदारी ये अपनी तयारी दोनों ही शुरू कर दी है सीम योगी के लिए ये चुनाओं किसी अगनी परीक्षा से कम नहीं है जो 14, 17, 19, 22 पंचाइच चुनाओं नगर निकाइच चुनाओं उप चुनाओं में बना रहा यही मोमेंटम दो हजार 25 में भी बनेगा आज की डेट में सत्ता संघर्ष जो है दिल्ली वर्सेज लखनो और लखनो वर्सेज जो गुजरात का सत्ता संघर्ष है उत्रप्रदेश के दो दस विथान सभा के उप्चुनाओं है भारते इंदा पाटी पुरी मस्बूती के साथ लड़ेगे और जीतेगे भी कोई कारण नहीं दस की दस उप्चुनाओं फिर से भारते जन्ता पाटी अपने पक्स में करने में सफल हो लेकिन इसके लिए आज से जुड़ना पड़ेगा लगना पड़ेगा एक-एक कारिकर्टा को अपना अभिहान मान करके फिर इस अभिहान के साथ जुटना पड़ेगा उप्चुनाओं को जीतने में योगी आदितिनाथ वैसे ही जुटे हैं जैसे 2019 के आम चुनाओ में 2018 के उप्चुनाओं में हारी हुई सीटें जीतने के लिए पूरी दाकत लगाई थी 2018 में बीजेपी, गोरकपूर, फूलपूर और कैराना लोगसफ़ सीटों पर हुए सभी उप्चुनाओं हार गई थी लेकिन योगी आदितिनाथ ने साल भर बाद ही हिसाब बराबर कर लिया अब कुछ दिनों बाद उत्तरप्रदेश की दस विधान सभा सीटों करहल, मिल्कीपूर, कटेहरी, कुंदर्की, गाजियबाद, खैर, मीरापूर, भूलपूर, मंजवा और सीसमों पर उप्चुनाओं होना है इन सीटों में पांच सीटें समाजवादी पार्टी के पास हैं, तो RLD, निशाद पार्टी की एक एक सीटे हैं, जबकि BJP की तीन सीटे हैं लेकिन लोगसवाद चुनाओं में जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने BJP को चौंकाया, उसे देखते हुए ये उप्चुनाओ योगी आजितनाद के लिए किसी अगनी परीक्षा से कम नहीं ये उप्चुनाओ बीजेपी और खासकर योगी आजितनाद के लिए नात का सवाल है समाजवादी पार्टी की कड़ी चुनादी की बीच योगी आजितनाद उप्चुनाओ में बीजेपी को चीद दिलाने के लिए कम अरकस चुके हैं मंत्र मंडल की बैठक में सीम योगी ने सभी मंत्रियों से फीडबैक लिया और उप्चुनाओं के लिए आगे की रणीती पर बात की बैठक से ये एहम बाते निकली इमांदार और जिताओ कैंडिडेट पर ही दाउं लगाया जाएगा प्रत्याशी की साफ छवी और जनता से जुडाव में उसके चयन को प्रात्मिक न दी जाएगी संगठन मजबूत करने, बूत कमेटियों पर काम करने और स्थानी कारकरताओं का कॉर्डिनेशन बहितर बनाने के लिए जोर दिया जाएगा मंतरी अपने क्षेत्र में स्थानियों, मुद्धों और पत्याश्यों की समीक्षा के लिए फीड़बैक लेंगे उसके बाद ही नामों पर फैसला होगा भारती जनता पार्टी कोई चुनाओ को सभी चुनाओ को गमिरता से लेती है और उपचुनाओ है, और उपचुनाओ में हम लोग बुरे एक मिरता से लेंगे और चुनाओ जीते हैं मुखी मंतरी योगी अधितनाथ की अगवाई में 30 मंतरियों को उपचुनाओ से जुड़ी एहम जिम्मेदारी दी गई है हर सीट पर इन मंतरियों को जीत की रणीती तै करने का दायत वुस्वापा गया है कि अभी से इसकी तैयारी में चुटना होगा एक एक वेक्ति वो जितना पड़ेगा प्लाग परमुक हो या चियर्मेन महा पौर हो या जिला पंचाद अध्यक विदायक हो या विधान परीसा सदस्य लोग सभा के हमारे मान्य सांसद हो या फिर राज्य सभा के मान्य सांसद इन सब को संगठन के साथ बेहतरीन तालमेल बना करके संगठन जिसको तैय करे उसके साथ खड़ा होकर की प्राणपन से जुट करके कमल चुनाचिन को विजयी बनाने की संकल्प के साथ अगर हम आगे वढ़ेंगे तो आपका भी सम्म उत्तर प्रदेश की दस विधान सभा सीटों पर होने वाले उप्चुनाव राज और देश दोनों की दाजनितिक की दिशाताई करने वाले साबित हो सकते हैं क्योंकि उप्चुनाव की दस सीटें आँकड़ों में छोटे नजर आ रही हैं लेकिन इसके नतीजे अगर बीजेपी के पक्ष में नहीं आते हैं तो इसे लोग सभा चुनाव के नतीजों की अगली कड़ी के तौर पर देखा जाएगा एक ऐसा आईना जिसमें 2027 के विधान सभा चुनावों के लिए बीजेपी के अक्स पर संशे की लकीरे दिखाई देंगी